Hello Friends, अगर मैं आपसे कहूँ कि एक साल के अंदर अंदर, जी हाँ, एक साल के अंदर अंदर चार मिलियन सब्सक्राइबर कंप्लीट कर सकते हैं। चार मिलियन बहुत बड़ा नंबर होता है, वो भी एक साल के अंदर कर पाना तो बहुत ही मुश्किल होता है। बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है सब्सक्राइबर को गेन करने में, सब्सक्राइबर को जमा करने में अपने चैनल पे। लेकिन मैं आपको एक चैनल बताती हूँ, miss Hosiyar करके यूट्यूब पे एक चैनल है, एक लड़की है और वो वीडियोस अपलोड किया करती थी। किस तरीके की वीडियो अपलोड किया करती थी कि एक साल के अंदर उन्होंने चार मिलियन सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर लिए और अपना चैनल भी मोनेटाइज कर लिया, वो भी तुरंत। सारे ही बड़े-बड़े यूट्यूबर जो है एकदम से हैरान है, एकदम से परेशान है कि ये कैसे कर लिया। मतलब क्योंकि आप सभी को पता होगा, मुझे भी पता है कि सब्सक्राइबर गेन करना, जमा करना बहुत मुश्किल होता है। किस तरीके से किया है, ऐसी क्या वीडियोस वो डालती हैं कि उनकी वीडियो चल पड़ी और उनके सारे ही वीडियो में बहुत ही अच्छे व्यूज़ भी आ रहे हैं और उनके सब्सक्राइबर भी बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहे हैं, डालती हैं। तो आज मैं आपको यही चीज़ें बताने वाली हूँ, मोटिवेट होने के लिए, इंस्पायर होने के लिए, किस तरीके से आप भी व्यूज़ पा सकते हैं और अपने चैनल को तेज़ी से ग्रो कर सकते हैं। आपको कुछ टिप्स बताने वाली हूँ, कुछ चीज़ें बताने वाली हूँ जो कि वो अपने वीडियो में करती हैं और इस वजह से उनके इतनी तेज़ी से सब्सक्राइबर बढ़े हैं। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है, उनका वीडियो नहीं देखा है, तो मैं आपको बता दूं कि वो अपनी वीडियो में ऐसा क्या करती हैं कि उनके इतनी तेज़ी से सब्सक्राइबर भी बढ़ रहे हैं और उनका चैनल भी ग्रो हो रहा है। Miss Hosiyar चैनल जो है वो शॉर्ट वीडियो बनाती हैं, वो छोटे वीडियो बनाती हैं, लॉन्ग वीडियो नहीं बनाती हैं। वीडियो किस तरीके से बनाती हैं, वो अपनी ओरिजिनल वीडियो नहीं बनाती हैं और वो क्या करती हैं कि यूट्यूब पे ही जब आप सर्च मारेंगे तो फाइव मिनट्स क्राफ्ट करके एक वीडियो आएगी, एक चैनल आएगा जिसमें कि फाइव मिनट्स क्राफ्ट करके बताया जाता है और उसमें बहुत सारे डीआईवाई होते हैं, बहुत सारे रीयूज़ चीज़ें बताई जाती है वीडियो में कि आप रिसाइकल कैसे कर सकते हैं। तो आप अगर सर्च करेंगे तो आपको आसानी से वो वीडियो मिल जाती है और उनकी जो वीडियो होती है बहुत लंबी होती है, ठीक है, बहुत लंबी होती है। तो उसमें से छोटा सा पार्ट miss Hosiyar जी, सलोनी जी, जिनका नाम सलोनी है, तो छोटा सा वीडियो क्लिप वो रेडी कर लेती हैं, उसमें से कॉपी कर लेती हैं। मैं ये कहूँगी कि कॉपी कर लेती हैं। मैं आपको बता दूं, अगर आप किसी का वीडियो पूरा पूरा कॉपी करते हैं और इसी तरीके से डाल देते हैं तो आपको यूट्यूब की तरफ से कॉपीराइट क्लेम मिल जाता है और चैनल भी डिलीट कर दिया जाता है। लेकिन ये क्या करती हैं, ये सिर्फ थोड़ा सा ही पार्ट उठाती हैं, एक मिनट की वीडियो ले लेती हैं, या फिर छोटा सा एक घंटे की वीडियो है या फिर पौन घंटे की वीडियो है तो वो सिर्फ पाँच मिनट की वीडियो को उठा लेती हैं और उठा करके उसकी स्पीड बढ़ा करके उसमें वॉइस ओवर कर देती हैं, थोड़ा सा एडिटिंग करके, और फिर एज अ शॉर्ट एक शॉर्ट वीडियो वो अपलोड कर देती हैं अपने चैनल पे। इस तरीके से जब पूरी तरीके से एडिटिंग करके वो अपनी वीडियो को अपलोड कर देती हैं तो पब्लिक को, ऑडियंस को वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, क्योंकि छोटी सी वीडियो होती है और बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है। तो इस तरीके से इन्होंने अपने चैनल पर फोर मिलियन सब्सक्राइबर गेन किए हैं और उनका चैनल बहुत ही स्पीड में ग्रो कर रहा है। तो अगर आप भी ऐसा कुछ करना चाहते हैं, अपने यूट्यूब चैनल को बहुत ही तेज़ी से आप बढ़ाना चाहते हैं, तो इस तरीके से दिमाग लगाना होगा। इस तरीके से आप भी वीडियोस बना सकती हैं। इस तरीके से जिस तरीके से इन्होंने किया है बिल्कुल उसी तरीके से आप भी कर सकते हैं। छोटे से वीडियो क्लिप को आप उठाइए, उसी चैनल से उठाइए और फिर वॉइस ओवर करके आप उसे अपलोड कर सकते हैं। इससे होता ये है कि आपकी एफ़र्ट थोड़ी सी कम लगती है, क्योंकि जब हम खुद वीडियो बनाते हैं तो एक तो हमें सोचना पड़ता है कि किस टॉपिक पर वीडियो बनाएं, क्या वीडियो बनाना चाहिए, और टॉपिक भी कुछ अच्छा, अट्रैक्टिव और ऑडियंस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने वाला होना चाहिए। तो ये सोचने में बहुत टाइम लगता है, उसके बाद वीडियो बनाने में टाइम लगता है, उसके बाद एडिटिंग में टाइम लगता है। लेकिन यहाँ पे इनका बिल्कुल भी माइंड इस तरफ में नहीं जाता है कि क्या टॉपिक पर वीडियो बनाना है, और ये सारी टेंशन नहीं होती है। ये वीडियो उठाती हैं, जो भी क्लिप इन्हें अच्छा लगता है थोड़ा सा पार्ट उठाती हैं, उसमें थोड़ी बहुत एडिटिंग होती है, वॉइस ओवर होता है और फिर वीडियो अपलोड हो जाता है। तो अगर आप भी आसानी से बिना ज़्यादा हार्डवर्क किए वीडियो बनाना चाहते हैं, वो भी चैनल को तेज़ी से ग्रो करना चाहते हैं, तो इस तरीके की वीडियोस बना सकते हैं और जल्दी से अपने सब्सक्राइबर पूरे कर सकते हैं और मिलियंस में आपको व्यूज़ भी मिलेंगे। तो बस फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको अच्छी और हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।